हे दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे किसी भी प्रॉपर्टी को इफेक्टिवली मैनेज करना है, जिससे हर महीने Cash Flow होता रहे टाइम बाय टाइम, यानी वो टीनेंट सही टाइम पे रेंट भरता रहे और हमारा प्रॉपर्टी भी सुरक्षित रहे किसी भी झूठ झमेले से, फिर किसी भी हैजर्ड से। तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट आपको टीनेंट्स की डेली प्रॉब्लम को सॉल्व करना होगा। अगर आप प्रॉब्लम सॉल्विंग टाइप के इंसान नहीं हो तो real estate बिजनेस आपके लिए नहीं है। ये आपको बहुत क्रिएटिव बनना होगा। ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो पाएगा, इसके बदले आपको क्वेश्चन करना होगा कि कैसे ये हो पाएगा, how can I do it, मैं कैसे ये कर सकता हूं। सही क्वेश्चन करने से आपका माइंड ओपन हो जाएगा और आप देख पाओगे कि कैसे उस प्रॉब्लम को इजीली इफेक्टिवली सॉल्व करना है। प्रॉपर्टी मैनेजमेंट में डेली बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं, जैसे पाइपलाइन का लीकेज, टॉयलेट्स का प्रॉब्लम, इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स का प्रॉब्लम, किचन का प्रॉब्लम, बहुत तरह के प्रॉब्लम आते हैं जो आपको सॉल्व करना ही होगा, नहीं तो वो आपके रेपुटेशन के ऊपर बहुत बड़ा इफेक्ट डालेगा और वो टीनेंट वहां से चला भी जा सकता है और शायद उसे देख के दूसरे टीनेंट भी वहां से चला जाए। तो रेपुटेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, आपको उसे बरकरार रखना होगा। टीनेंट्स को पता होना चाहिए कि अगर कोई इमरजेंसी आता है तो वो आपके पास आ सकते हैं, चाहे वो रात में हो या फिर दिन में। आप उनकी केयर करते हो, वो आपका फर्स्ट प्रायोरिटी है, उन्हें यह पता होना चाहिए। बेसिकली इन्वेस्टर के पास टू टाइप्स के कस्टमर सर्विस अवेलेबल होते हैं। पहला जो नॉन इमरजेंसी होता है, जहां उन्हें अबाउट 24 आवर्स के अंदर रिप्लाई मिल जाता है, और दूसरा जो इमरजेंसी होता है जहां इमीडिएट एक्शन लेना पड़ता है, जैसे आग लग गया है, घर में पानी भर गया है या फिर खून निकल आया है, तो इस सिचुएशन में आपको इमीडिएट एक्शन लेना पड़ता है। हाँ, ये काम टफ है, 365 डेज का वर्क है, पर अगर आप एक प्रॉपर्टी मैनेजर हायर कर लेते हो तो आपका बहुत सारा टाइम यहाँ बच जाएगा और आप उस टाइम को अपने माइंड को भी किसी और जगह इस्तेमाल कर सकोगे, जिससे आपका पोर्टफोलियो जल्दी से जल्दी ग्रो कर पाएगा। तो कस्टमर सर्विस आपका फर्स्ट प्रायोरिटी होना चाहिए इस प्रॉपर्टी मैनेजमेंट की गेम में। एंड then आप Cash Flow के ऊपर ध्यान दो। हो सकता है कुछ लोग वहां कम रेंट पे रह रहे हैं जो आसपास के अपार्टमेंट से काफी कम है, तो आप उनसे ज्यादा रेंट चार्ज कर सकते हो। पर याद रखना, रेंट आप नहीं मार्केट डिसाइड करता है।
आप बस उस एरिया की एवरेज रेंट को चेक कर सकते हो, आप रेंट सिलेक्ट नहीं कर सकते, पर आप उसे बढ़ा जरूर सकते हो कुछ एक्स्ट्रा फैसिलिटीज प्रोवाइड करवा के, जैसे कुछ वॉशर और ड्रायर इंस्टॉल कर दिया हर एक अपार्टमेंट पे, high speed internet service available कर दिया, पार्किंग फैसिलिटी अवेलेबल कर दिया, सीढ़ियों में एक इलेक्ट्रिक चेयर लगा दिया जिससे बूढ़े लोग आसानी से ऊपर नीचे कर सकते हैं। तो ऐसे सिचुएशन पे आप उनसे ज्यादा रेंट चार्ज कर सकते हो। उनके प्रॉब्लम को ढूंढो और उसे क्रिएटिवली सॉल्व करो, आप अपने Cash Flow को इंक्रीज कर लोगे। क्योंकि real estate दोस्तों सॉल्विंग द प्रॉब्लम ही है। Real estate is equal to solving problem, then आपका Cash Flow इंक्रीज होने लगेगा। अब हम रेंट कलेक्ट करेंगे। ये रेंट कलेक्शन प्रोसेस आसान भी हो सकता है और बहुत मुश्किल भी, क्योंकि कुछ लोग हमेशा नए नए बहाना करते रहेंगे कि इस बार नहीं दे पाऊंगा, आज ये हुआ है वो हुआ है, सैलरी नहीं मिला है, बहुत सारे स्टोरीज वो आपको सुनाएंगे और शायद उससे आप मान भी जाओ, आप इमोशनल हो जाओ। पर आपको दोस्त टफ रहना होगा, लीगल कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से चलना होगा, क्योंकि अगर वो एक बार रेंट देने में कामयाब हो गए तो वो ये हमेशा करेंगे, हर बार वो कुछ नया बहाना लेके आएंगे और रेंट नहीं देंगे। बेटर आप टफ बनो और रेंट्स को कलेक्ट करो टाइम बाय टाइम लॉ के हिसाब से। अगर आप उनके साथ थोड़े नरमी से पेश आओगे तो आपका रेंट तो गया, मे बी फॉर लाइफ। इसलिए टफ बनो और रेंट को सही टाइम पे कलेक्ट करो। तो ये तीन मेन फॉर्मूला है किसी भी प्रॉपर्टी को अच्छे से इफेक्टिवली मैनेज करने के लिए। तो आप बताओ इस मैनेजमेंट में कौन सा सबसे ज्यादा बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट करता है और कैसे आप उसे सॉल्व करते हो अपने डेली लाइफ में। वीडियो काम का लगा तो लाइक करो, शेयर करो दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं अगले वीडियो में और एक अच्छे टॉपिक के साथ। Thank you Dosto, thank you for watching, take care and be safe.